गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स अब हम अपना थर्ड पार्ट कंप्लीट कर लेते हैं बेटा इस लेसन का। अब थर्ड पार्ट के बाद जो है हमारा ये लेसन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है? देखो फटाफट। देशांतर और समय, यानी कि लॉन्गिट्यूड्स है और एंड टाइम के लॉन्गिट्यूड्स यानी कि देशांतर का टाइम के साथ क्या संबंध है? जैसे मैंने अपनी पुरानी वीडियो में आप तो आपको थोड़ा सा इंडिकेशन दिया था कि ये जो लाइनें हैं सीधी सीधी जो दिखाई दे रही है बेटा आपको, ये क्या है? ये देशांतर रेखाएँ हैं, ये लॉन्गिट्यूड्स हैं। और लॉन्गिट्यूड में हमने यहाँ पर क्या माना है? ग्रीनिच को माना है। ग्रीनिच को एक स्थान को माना है जहाँ पर हमने जो है प्रमुख याम्योत्तर बिंदु जिसको हम कहते हैं कि यहाँ से हम जो है समय के बारे में पता लगा सकते हैं। समय को मापने का सबसे अच्छा साधन तो क्या माना गया बेटा? कि पृथ्वी, चंद्रमा एवं ग्रहों की गति है। सूर्योदय एवं सूर्यास्त प्रतिदिन होता है, अतः स्वाभाविक ही है कि यह पूरे विश्व में समय निर्धारण का सबसे अच्छा साधन है। स्थानीय समय का अनुमान, स्थानीय मतलब जहाँ पर भी आप रहते हैं, उस समय का अनुमान जो है सूर्य के द्वारा बनने वाली परछाई से लगाया जा सकता है, जो दोपहर में सबसे छोटी एवं सूर्य उदय तथा जो सूर्यास्त के समय सबसे लंबी होती है। ठीक है, जब सूर्य जब सबसे जब सूर्य निकलता है तो हमारी परछाई सबसे छोटी होती है और जब हमारा परछाई सबसे लंबी है, इसका मतलब सूर्य अस्त, सूर्य छुपने वाला है। ग्रीनिच पर स्थित प्रमुख याम्योत्तर पर सूर्य जिस समय आकाश के सबसे ऊँचे बिंदु पर होगा, उस समय याम्योत्तर पर स्थित सभी स्थानों पर दोपहर होगी। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर क्या होगा, ग्रीनिच पर रात को सॉरी, दिन के 12 बजे होंगे, ठीक है, तो दोपहर होगी। पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, ये मैंने आपको शुरू में ही समझा दिया था बेटा लेसन के स्टार्ट में ही कि ये हमारी चार दिशाएँ होती हैं, ठीक है, ये हमारी पूर्व, ये हमारी पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। तो इस तरीके से चार दिशाएँ होती हैं और ये पृथ्वी किस प्रकार से रोटेट करती है, किस प्रकार से घूमती है, इस तरीके से पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है पृथ्वी, ठीक है। अतः वे स्थान जो ग्रीनिच के पूर्व में है उनका समय ग्रीनिच समय से आगे होगा और जो पश्चिम में है उनका समय पीछे होगा, ठीक है। इस तरीके से जो है चित्र आपको यहाँ पर मैंने समझाया था कि जो जिधर प्लस प्लस के निशान लगे हुए हैं उनका समय आगे होगा और जिनका जो है जिनका जो है इधर माइनस माइनस लगा हुआ है उनका समय पीछे होगा, इस तरीके से रहेगा, ठीक है।
तो इसके बाद समय के अंतर की दर की गणना निम्नलिखित विधि से की जा सकती है। लगभग पृथ्वी लगभग 24 घंटे में अपने अक्ष पर 360 डिग्री घूम जाती है, ठीक है। 24 घंटे में घूमती है 360 डिग्री, तो एक घंटे में कितना घूमेगी बेटा? 360 को जो है 360 गुना जो है उसको एक घंटे में 24 तो गुना आ तो आपका आ जाएगा 15 डिग्री एवं चार मिनट में एक डिग्री। इस तरीके से घूमती है पृथ्वी। 24 घंटे में अपने अक्ष पर 360 डिग्री घूमेगी, एक घंटे में कितनी घूमेगी? 15 डिग्री, और चार मिनट में कितनी घूमेगी? एक डिग्री। इस प्रकार से जब ग्रीनिच में दोपहर के 12 बजते हैं तब ग्रीनिच में 15 डिग्री पूर्व में समय होगा 15 गुना चार इक्वल टू साठ मिनट, अर्थात ग्रीनिच के समय से एक घंटा आगे, अर्थात वहाँ दोपहर का एक बजा होगा। लेकिन ग्रीनिच से 15 डिग्री पश्चिम का समय ग्रीनिच समय से एक घंटा पीछे होगा, यानी वहाँ सुबह के 11 बजे होंगे। इसी प्रकार जब ग्रीनिच पर दोपहर के 12 बजे होंगे उस समय 180 डिग्री पर मध्य रात्रि होगी। किसी भी स्थान पर जब सूर्य आकाश में उसके उच्चतम बिंदु पर होता है तो दोपहर में उस समय घड़ी में दिन के 12 बजते हैं। इस प्रकार घड़ी के द्वारा दिखाया गया समय उस समय का स्थानीय समय होगा। आप देख सकते हैं कि दिए गए देशांतर याम्योत्तर पर सभी स्थानों का स्थानीय समय है समान होता है, ठीक है। हम मानक समय क्यों मानते हैं कि भाई किसी भी देश के लिए जो है जो एक टाइम निर्धारित करना क्यों जरूरी होता है, ये इसका मतलब ये है कि मान लीजिए सूरज कहाँ पर निकल रहा है और फिर उसके बाद सूरज का जो है अलग अलग स्थान पर अलग अलग टाइम पे वो दिखाई देगा, लेकिन फिर भी एक याम्योत्तर मानना क्यों जरूरी होता है, एक समय मानना क्यों जरूरी है। देखो अलग अलग याम्योत्तर पर स्थित स्थानों के स्थानीय समय में अंतर होता है, ठीक है। उदाहरण के लिए बहुत से देशांतरों से गुजरने होकर गुजरने वाली रेलगाड़ियों के लिए समय सारणी तैयार करना कठिन होगा। भारत में गुजरात के द्वारका तथा आसाम के डिब्रूगढ़ के स्थानीय समय में लगभग एक घंटा पैंतालीस मिनट का अंतर होता है। क्यों होता है ये अंतर? क्योंकि वो दूरी के कारण, ठीक है, देशांतरों के कारण होता है बेटा। इसलिए यह आवश्यक है कि देश के मध्य भाग से होकर गुजरने वाली किसी याम्योत्तर के स्थानीय समय को देश का मानक समय माना जाए और इस याम्योत्तर रेखा के स्थानीय समय को हम पूरे देश का मानक समय मान लेते हैं, ठीक है। भारत में कितना है, इसको आप निशान लगा लो। भारत में साढ़े बयासी डिग्री पूर्व यानी कि बयासी डिग्री तीस अंश पूर्व को भारत का मानक याम्योत्तर माना जाता है। ये आपके यहाँ साइड में क्वेश्चन, ये आपके साइड में यहाँ पर चित्र बना करके दिखाया गया है।
इस याम्योत्तर के स्थानीय समय को पूरे देश का मानक समय माना जाता है। इसे भारतीय, इसे किस नाम से जाना जाता है? इसको इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के नाम से जाना जाता है। इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन कहा जाता है इसको, ठीक है? इसके बाद क्या कहते हैं? बेटा, आपकी जो मेन बात है वो यहाँ पर खत्म हो चुकी है लेसन की। आगे थोड़ा सा बताया है। कबीर भोपाल के निकट एक छोटे से नगर में रहता है। वह अपने मित्र आलोक से कहता है कि वे लोग आज रात्रि में नहीं सो पाएँगे। भारत एवं इंग्लैंड के बीच एक क्रिकेट मैच लंदन में दो बजे अपराह्न में शुरू होगा। ठीक है, दो बजे अपराह्न का मतलब रात्रि को दो बजे, आधी रात के बाद। भारत के समय अनुसार मैच शाम के साढ़े सात बजे शुरू होगा तथा देर रात में समाप्त होगा। क्या आप जानते हैं कि भारत एवं इंग्लैंड के बीच में समय में क्या अंतर है? भारत ग्रीनिच के पूर्व में साढ़े बयासी डिग्री पूर्व में स्थित है तथा यहाँ का समय ग्रीनिच समय से साढ़े पाँच घंटे, यानी कि पाँच घंटा तीस मिनट, एक घंटे में कितने मिनट होते हैं बेटा? साठ मिनट होते हैं, ठीक है? तो पाँच घंटे तीस मिनट आगे होता है, इसलिए जब लंदन में दोपहर के दो बजते हैं, तब भारत में शाम के साढ़े सात बजे होंगे। कुछ देशों का देशांतरीय विस्तार अधिक होता है, जिसके कारण वहाँ एक से अधिक मानक समय अपनाए जाते हैं। जैसे उदाहरण के लिए रूस में रूस में जो है ग्यारह मानक समयों को अपनाया गया है, क्योंकि रूस बेटा बहुत बड़ा कंट्री है, विश्व का सबसे बड़ा कंट्री है रशिया, ठीक है? तो ऐसी स्थिति में रशिया सबसे बड़ा कंट्री है तो उनके जो है ये, उनके इस तरीके से उनके देशांतर भी बहुत दूर दूर है, ज़्यादा ज़्यादा है, ठीक है? पृथ्वी को एक एक घंटे वाले 24 समय क्षेत्रों में बांटा गया है। इस प्रकार से प्रत्येक समय क्षेत्र 15 डिग्री देशांतर तक के क्षेत्रफल को घेरता है। जैसे ये जो है बेटा, इनके बीच में जो है कितना है, पंद्रह डिग्री का इस रखा गया डिस्टेंस, पंद्रह डिग्री का डिस्टेंस रखा गया है, ठीक है, इस तरीके से है। और पंद्रह डिग्री कितनी देर में पृथ्वी कवर करती है, एक घंटे में कवर करती है, एक घंटे में लगता है। तो अगर मान लीजिए हम यहाँ से देखें, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ग्रीनिच ट्वेल्व ट्वेल्व ओ क्लॉक है, तो यहाँ से आगे चलते हैं, देखो पहले तो ये यहाँ से बीच में है, ठीक है, तो ये हो गया बीच, उसके बाद एक दो तीन चार और फिर पाँच, ठीक है, ये पाँच हो जाता है। जब हम पाँच को इसको नीचे उतार के लेके आते हैं लाइन को, तो ये आप अपनी किताब से मैच करके देख लेंगे बेटा, ये बिल्कुल पाँच और आधा ये यहाँ पर था, तो कितना टाइम का अंतर हो गया, साढ़े पाँच घंटे का अंतर यहाँ पर पड़ जाता है, ठीक है, इस तरीके से दिखाया गया है। तो ये जो हमारा लेसन है ये बहुत इजी है। देखो इसमें सारे जो हैं ये दे रखे हैं, ऑप्शनल क्वेश्चन दे रखे हैं, इनको सब ढंग से कर लेंगे, ये आपके पेपर में आते हैं बेटा। प्रमुख याम्योत्तर का मान कितना होता है, आप सब बच्चों को पता है, जीरो डिग्री।
ठीक है? उसके बाद दूसरा जो है, शीत कटिबंध किसके नज़दीक पाया जाता है? ध्रुवों के। शीत का मतलब क्या होता है? जहाँ पे सर्दी सबसे ज़्यादा होती है। तो सर्दी सबसे ज़्यादा कहाँ पर होती है बेटे? जैसे सर्दी सबसे ज़्यादा यहाँ पर होती है, ध्रुवों के पास सबसे ज़्यादा सर्दी होती है। तो यहाँ पर कितने डिग्री होता है? यहाँ पर ज़ीरो डिग्री होता है। उसके बाद आगे देखो बेटा, देशांतरों की कुल संख्या कितनी है? 360 ठीक है, दक्षिण ध्रुव वृत्त स्थित है। दक्षिण ध्रुव वृत्त कहाँ पर स्थित है? दक्षिणी गोलार्ध में। और अगर क्वेश्चन होता है कि उत्तर उत्तर ध्रुव वृत्त स्थित है तो कौन से ध्रुव में होता है? वो उत्तरी ध्रुव में होता। ठीक है, ग्रीड किसका जाल होता है? तो ग्रीड किसका जाल होता है बेटा? मैंने आपको शुरू में इस दिखाया था कि ये ग्रीड होते हैं जिसमें देशांतर और अक्षांश रेखाओं का जाल बना होता है, इसको हम ग्रीड कहते हैं। ठीक है, तो अक्षांश रेखाओं और देशांतरीय यामोत्तरों का जो जाल होता है उसको हम ग्रीड कहते हैं। इसके बाद फिर इन द ब्लैंक्स देख लेंगे आप कि मकर रेखा कितने डिग्री पर होती है? साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी गोलार्ध पर मकर रेखा होती है। उसके बाद भारत का मानक याम्योत्तर साढ़े बयासी डिग्री पूर्व में होता है। ये आपके यहाँ पर लिखा हुआ है बेटे। थोड़ा आप जो है एक्सरसाइज, इतना सारा लेसन पढ़ने के बाद एक्सरसाइज अगर आप खुद करने की कोशिश करेंगे तो आपको जो है इससे नॉलेज भी बढ़ेगी आपकी और आप अच्छे से कर पाएँगे। ठीक है, आपकी किताब में देखो ये यहाँ पर दे रखा है साढ़े बयासी डिग्री पूर्व, तो आपको ये ध्यान में रखना है। उसके बाद है ज़ीरो डिग्री याम्योत्तर को क्या कहते हैं हम? ज़ीरो डिग्री देखो ये आपके यहाँ पर लिखा हुआ है कि ज़ीरो डिग्री याम्योत्तर को हम क्या कहते हैं? ये देखो बेटा, ये लाइन यहाँ पर आपके पेज नंबर थर्टीन पर है। प्रमुख याम्योत्तर कहते हैं, इसका मान ज़ीरो डिग्री देशांतर है। समझ गए? तो इसका मतलब क्या है कि ज़ीरो डिग्री याम्योत्तर को हम क्या कहते हैं? प्रमुख याम्योत्तर कहते हैं। उसके बाद देशांतर के बीच की दूरी को किससे बीच की दूरी डैश की तरफ़ घटती जाती है। देशांतरों के बीच की दूरी, देशांतर कौन कौन सी रेखाएँ हैं? देशांतर ये वाली, ठीक है? तो देशांतरों के बीच की दूरी घटती जाती है कैसे? जैसे जैसे हम पोल्स की तरफ़ बढ़ते जाएँगे, ध्रुवों की तरफ़ बढ़ते जाएँगे तो वो दूरी घटती जाती है। उत्तर ध्रुव वृत्त डैश उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। यहाँ पर क्वेश्चन आया था ना, दक्षिण दक्षिण ध्रुव वृत्त कहाँ पर स्थित है? तो दक्षिणी गोलार्ध में, और उत्तर ध्रुव कहाँ पर स्थित है? उत्तरी गोलार्ध में। इस तरीके से आप क्वेश्चन कर लेंगे और ये सारे आसान क्वेश्चन हैं, ये आपकी सारी किताब में जो है एक एक सारे आंसर्स आपको आराम से मिल जाएँगे। आप अपने बुक से एक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे क्वेश्चन आंसर्स को। I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा लेसन, कोई डाउट नहीं बचा होगा आपके माइंड में इसको लेकर के। और फिर आपको, आप जो है इसको बार बार पढ़िए, बार बार जो है इसको वीडियो को देखिए, इससे आपके कुछ डाउट भी होंगे तो वो क्लियर हो जाएँगे। ठीक है, thank you all of you बेटा, बाय।